उन्हें पता है जब उन्हें वोट की जरूरत होगी तो कोई पुलवामा होगा, कारगिल होगा, सियाचीन होगा और वो कोई बाला कोट करवा कर तुम्हारी केश भक्ती की भावना को वोट में तब्दिल करके ले जाएगा क्या आपको पता है कि वो आपके खिलाफ मन माने वाइदे क्यों कर रहे हैं और क्या आपको पता है कि आपके धरने परदर्शनों के पावजूद उसके कानों पर कोई जू तक नहीं रेंग रही है क्या आप जानते हैं कि उन्हें किसान मजदूर श्रमिक और करमचारियों की फिक जरासी भी नहीं रही शायद शायद आपको नहीं पता पर उन्हें अच्छी तरह से पता है उन्हें पता है कि जब उन्हें जरूरत पड़ेगी तुम्हारी वोट की तो वो तुम्हारे धर्म के सबसे बड़े रक्षक बनने का दावा ठोकेंगे और आप नहीं मान जायेंगे उन्हें पता है उन्हें पता है कि वोट के समय वो छोटे चोटे जातें और धर्मिक तंगे करवा कर तुम्हें बाट देंगे और तुम भीगी पे लेवन कर उनकी कोध में बैठ जाओ hätte उन्हें पता है, उन्होंने तुम्हारी नसों में धार्मिक गंद भक्ती भर दी है, जब चाहेंगे तब इसका इस्तिमाल कर लेंगे उन्हें पता है कि तुम्हें सिखाने वाला मीडिया उन्हीं का है, वो जो चाहेंगे वो तुम्हें सिखाएंगे, उन्हें पता है कि तुम्हारे बीच में कुछ दल्ले, रंगे सियार और पतल चाठ छोड़ रखे हैं, जो समय समय पर घर्म और जाती की खुराख तुम्हें रहते हैं। उन्हें पता है कि तुम आज जो रोजगार की मांग को लेकर चिला रहे हो, तुम्हें 307 और राम मंदिर की खुराक देंकर चुप करवा दिया जाएगा। उन्हें पता है कि जब जरूरत होगी तुम्हारी एक टाक को तोड़ दिया जाएगा। उन्हें अच्छी तरह से पता है कि आज तुम्हारा धर्म, किसान, मजदूर और श्रमिक है। लेकि परवोट के समय तुम ये जाती धर्म छोड़कर उसी नशे में कूद पड़ोगे। उन्हें पता है जब उन्हें वोट की जरूरत होगी तो कोई पुल्वामा होगा, कारगिल होगा, सियाचीन होगा और वो कोई बाला कोड़ करवा कर तुम्हारी देशभक्ती की भावना को वोट में तब्दिल करके ले जाए। उन्हें सब पता है, लेकिन तुम्हें नहीं पता है।